औषध, अभय एवं ज्ञान शास्त्रों में वर्णित है ये चार प्रकार के दान, जिनसे होता है प्राणी मात्र का कल्याण। परम पूज्य वात्सल्य मूर्ति जिन धर्म प्रभाविका aryika रत्न श्री 105 Srashti Bhushan Mata Ji की मंगल प्रेरणा एवं आशीर्वाद से सृष्टि मंगलम सेवा समिति द्वारा बच्चों की शिक्षा, असहाय गरीबों को इलाज एवं रोजगार प्रदान कर की जा रही है अद्भुत धर्म प्रभावना। आप भी मानव सेवा के लिए अपनी चंचला लक्ष्मी का सदुपयोग करें। परम पूजनीय वात्सल्य मूर्ति जिन धर्म प्रभाविका aryika रत्न श्री 105 Srashti Bhushan Mata Ji की मंगल प्रेरणा एवं आशीर्वाद से अतिशय क्षेत्र श्री महावीर जी में विगत वर्षों से संचालित है चतुर्विध संघ की आहार व्यवस्था, जिसमें आहार विहार, पिच्छी कमंडल, वस्त्र, शास्त्र, औषधि दान आदि की व्यवस्था सुचारू रूप से निरंतर की जा रही है। महादान, आहार दान जैसे पुनीत कार्य से जुड़कर आप भी घर बैठे धर्म लाभ ले सकते हैं। मात्र 2100 रुपए की राशि से एक दिवसीय आहार व्यवस्था में अपनी चंचला लक्ष्मी का सदुपयोग कर पुण्य का अर्जन करें। एक दिवसीय आहार व्यवस्था 2100 रुपए, सामान्य सदस्यता 1 वर्ष 11,000 रुपए, सामान्य सदस्यता 2 वर्ष 21,000 रुपए, सदस्यता 31,000 रुपए, विशिष्ट सदस्य 51,000 रुपए, अति विशिष्ट 71,000 रुपए, संरक्षक 1,11,000 रुपए, संरक्षक शिरोमणि 2,11,000 रुपए। mata ji के मंगल आशीर्वाद एवं प्रेरणा से संचालित सृष्टि मंगलम सेवा समिति द्वारा मानव सेवा के कार्य से आज ही जुड़ें और करें महापुण्य का अर्जन। आप अपनी दान राशि निम्नलिखित खाता संख्या में जमा करा सकती हैं। Srishti Mangalam Seva Samiti, account number 011901000324229, Bank of Baroda, IFSC code BARB0SHRIMA, branch Shri Mahavir ji, Punjab National Bank, account number 0212000101177277, IFSC code PUNB0021200। आपके द्वारा दी गई सहयोग राशि की रिसीप्ट प्राप्त करने हेतु संपर्क करें 9376571003। सृष्टि मंगलम सेवा समिति से जुड़ने वाले सदस्यों का नाम एवं फोटो Jinvani channel पर प्रसारित किया जाएगा। इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं श्रीमती राम प्यारी बाई, अध्यापिका मुंगावली वाले, सर्वज्ञ ज्वेलर्स, संस्थापिका सृष्टि मंगलम सेवा समिति, श्री अनिल जैन, श्रीमती शशि जैन, निवासी मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश, स्वर्गीय श्री हेमचंद्र जैन पुष्पांजलि पीतमपुरा एवं स्वर्गीय श्रीमती पुष्पा देवी जैन की स्मृति में पुत्र एवं पुत्रवधु श्री आनंद जैन, श्रीमती सुधा जैन, सृष्टि मंगलम सेवा समिति में धर्म रक्षक का पद प्राप्त किया। श्री संजय जैन, श्रीमती नीलम जैन, निवासी पुष्पांजलि पीतमपुरा। अध्यक्ष रामनगर अहित क्षेत्र श्री विनोद बिहारी, श्रीमती मिथिलेश मोठिया, निवासी रामपुर, उत्तर प्रदेश। श्री सुभाष जैन, श्रीमती उमा रानी जैन, निवासी सहारनपुर, नानौता वाले।
और श्रद्धा नहीं जिसे भक्ति में, इसमें दोष भक्ति का क्या है। बड़ी सुंदर बात कही है समंतभद्र स्वामी ने, देवादिदेव चरणे परिचरणम सर्व दुख निर्वरणम, काम दुखी काम दाहिनी परिचिनिया दादृतो नित्यम। कह देवादिदेव चरणे, हम देव के चरण नहीं पूछते हैं, जिनके 100 इंद्र नमस्कार करते हैं और कोई अपेक्षाओं से नहीं, हम सांसारिक वस्तुओं के लिए नहीं। सांसारिक वस्तुएं तो मिल भी जाएं तो कोई प्रयोजन की नहीं, क्योंकि हम रोज पढ़ते हैं परिणति प्रभु अपने अपने में होती है, अनुकूल कहें प्रतिकूल कहें, ये झूठी मन की वृत्ति है। और बड़ी अच्छी बात कही है कि धार्मिक व्यक्ति होगा उसे आपत्तियां आती नहीं, क्योंकि आती हैं तो वो उसे भी संपत्ति बना लेता है। आपत काली परखिए चारी, धीरज धर्म मित्र और नारी। आपत्ति काल में चार की परीक्षा होती है, धीरज कितना है, धर्म कितना है, और मित्र कौन है, और नारी कैसी। क्योंकि आज की स्थिति में हम धर्म सिर्फ इसलिए करते हैं, धर्म भी भय से करते हैं। अधिकांश लोग घर परिवार ठीक से चले, हमारे को कोई दिक्कत नहीं आए, हम धन संपत्ति जिसलिए करते हैं इकट्ठी कि नौकर लगा लेंगे, अच्छा मकान बनवा लेंगे, गार्ड रख लेंगे, गाड़ियां बढ़िया रख लेंगे, लेकिन ये सब व्यवस्थाएं कुछ दिन की हैं। लाख जतन कर लेना, मौत की झकझोर आंधी जिस दिन भी टकराएगी, दम की दम से यह इमारत टूट कर गिर जाएगी। तो क्या करना है, ये इमारत तो टूट के गिरेगी, क्योंकि कहते हैं ईंट इसमें हड्डियां ईंट की लगी हैं, लेकिन ये महल तो गिरेगा, हर कोई का गिरेगा। जब तक चतुर्गति भ्रमण है तब तक हर बार महल गिरेगा, लेकिन एक बार यदि देवादिदेव की शरण में आ जाए, अभी हमको यही पता नहीं देव क्या, बस जय हो भगवान तुम्हारी जय हो, अरे उनकी तो हो गई, अब जय हो जय हो करने से क्या होगा, उनकी जय हो गई। लेकिन जितने भी हमारे महापुरुष हुए हैं, पुराण पुरुष हुए हैं, उनने भगवान की आराधना इसलिए की है। अभी आप लोगों ने भगवान का आह्वान किया, भगवान के गुणों का आह्वान हमने अपने अंदर किया है। थाली तो वर वधू के विवाह के समय बहुत सारे नयनचार होते हैं, लेकिन उद्देश्य क्या होता है कि उनका दाम्पत्य जीवन सुखी रहे। आज दंपत्ति गंपत्ति क्यों हो गए? क्योंकि धर्म से विमुख हो गए। जब हमारे यहाँ पहले जो वचन दिलाए जाते थे, उन वचनों के अनुसार भी आज कोई परिवार में चले तो उसके घर में कभी कलेश नहीं हो सकता। उसमें एक बात आई है कि आपकी वैसे सारी आज्ञा मानूंगी, धार्मिक कार्य में व्यवधान नहीं बनेंगे। आज कोई धार्मिक परिवार ही नहीं चाहता। जबकि हम चाहे कोई स्तोत्र पढ़ें, इसमें भी बहुत अच्छी बात पढ़ी आपने विषापहार स्तोत्र में भी, कि जैसे कोई उल्लू का बच्चा, उल्लू कोई नहीं दिखता और उसका बच्चा चाहे तो वो क्या दिन के प्रकाश में बताएगा। लेकिन भगवान आपके बारे में मैं कुछ कहने का साहस करूंगा। और ऐसे नहीं कहा कि हम लोग कहते हैं भक्तांबर लिखा गया, मानतुंगाचार्य ने लिखा, कल्याण मंदिर कुमुद चंद्राचार्य ने लिखा, अभिशापार धनंजय कवि ने लिखा। लेकिन ध्यान रखना, वो हमारी तरह पेन और कॉपी लेकर नहीं बैठे थे। सोचिए, मानतुंगाचार्य को किसी ने जेल में पेन कॉपी देकर भेजा होगा क्या कि तुम वहां जाकर अच्छी कविताएं करना? ऐसी बात नहीं है। लेकिन भक्त की यही पहचान होती है। भक्त पर जब कोई संकट आता है तो वो अपने आप को इतना लीन कर लेता है, इतना तल्लीन कर लेता है कि उसे संकट भी संकट नजर नहीं आते। वो उस भी समय का सदुपयोग करता है। और आपको समय मिला है, आप कितना सदुपयोग करते हैं। ये समय करोड़ों दौलतों से भी ज्यादा मूल्यवान है। ये एक समय चला गया तो दोबारा नहीं आता है। लोग कहते हैं दिन बदलते हैं, मैंने कहा दिन नहीं बदलते हैं, तुम बदलते हो। तुम्हारी पर्यायों में परिवर्तन आता है। सूरज चांद छिपे निकले, ऋतु फिर फिर कर आवे, प्यारी आयु ऐसे बीते पता नहीं पावे। लेकिन सोचो धनंजय कवि के सामने जब पूजा में भक्त लीन होता है तो एक में एक हो जाता है। अभी आपने कहा आपके घर में भी कोई आता तो आप कहते हैं आप आइए, फिर कहते हैं बैठिए, फिर कहते हैं इतने दूर क्यों बैठे, थोड़े से पास में आ जाओ ना। पहले तखत चलते थे, दीवान चलते थे, एक में 6 की जगह 7 बैठ जाएं। अब कुर्सी चलती है, एक में एक ही बैठ सका।
सोच कर देखना कितना एकाकी जीवन हो गया, कितना अकेलापन हो गया। वो दिन याद करना जब छतों पर बिस्तर लगते थे तो क्या आनंद आता था। वो दिन याद करो जब सबको एक साथ फल नाश्ता मिलता था, तब वो आनंद आता था। अब फ्रिज सड़े पड़ रहे हैं, फ्रिज में सामान भरा पड़ा है, लेकिन एक कब तक खाएगा, दो चार हो तो मिल बांट के खा ले। लोग कहते हैं कि नहीं mata ji एक ही पल जाए, हमने कही वो पल जाएगा। पारसनाथ पारस कुमार ने अध जलों को नमोकार मंत्र सुनाया था, उनका कल्याण हो गया। आप अपने अध पलों को नहीं सुना पा रहे, क्योंकि उसका कारण है हमारे अंदर इतनी लगन नहीं है, ऐसी आकांक्षा नहीं है कि भगवान आने वाला बच्चा तीर्थंकर जैसा हो, क्योंकि यदि भगवान नहीं बने तो कम से कम पुण्यवान तो बने, पापी आत्मा तो नहीं बने। लेकिन हमारा ऐसा पुरुषार्थ नहीं है। जिस समय धनंजय कभी पूजन में लीन थे और उनके बच्चे को बगीचे में खेलने गया था और सर्प काट लेता है, जहरीला सर्प था, और पत्नी को पता चलता है, घबरा जाती है। आप सोच सकते हैं जो माँ जीना 5 मिनट में उतरती होगी यदि 3 मंजिल है, और बच्चे को चोट लग जाए तो कब सेकंडों में नीचे आ जाती पता नहीं चलता। माँ माँ होती है। तो कहते हैं कि जैसे ही माँ को पता चला घबरा गई, बोले पिताजी को लेने भेजो। उन्हें लेने भेजा, लेकिन वो तो भगवान की भक्ति में तल्लीन थे। और सच पूछो, रत्नकर्ण श्रावकाचार में कहा भी है कि जब श्रावक सामायिक में बैठता है, चैलोपशिष्ट मुनिरेव, कि उस समय वो ऐसे हो जाता है जैसे किसी मुनि पर वस्त्र डाल दिया हो। वस्त्र का त्याग नहीं करता, रहता वस्त्रों में ही, लेकिन इतनी एकाग्रता बन जाती उस समय, इतना पाप से विमुख हो जाता है वो, उतनी देर के लिए कोई पाप कसाए अशुभ लेस्याएं नहीं रहती है। उस समय वो ऐसे हो जाता जैसे साक्षात मुनि बैठा। इसी प्रकार से धनंजय कभी भक्ति में पूजन में लीन थे और बेटे का समाचार आया, और जब 2 बार नहीं समाचार भेजा, नहीं लौटे, तो नौकरों को आदेश दिया चलो ले चलो, वहीं पर ले चलो। आपको भी कभी कभी गुस्सा आ जाता, बोले लो ये पड़ी तुम्हारी धर्मशाला। तो पत्नी को भी, क्योंकि वो दुखी थी और उसके बाद भी बच्चा नीला पड़ने लगा था, तो माँ की आशा टूटने की कगार पर थी कि कैसे बचाऊं बच्चे को। और गई और वहां डालकर चिल्लाकर बोली, लो अब तुम्हारा भगवान करेगा ठीक।
लेकिन तब भी उनका ध्यान नहीं गया। जैसे ही पूरी पूजा का विसर्जन हुआ, परमात्मा को नमस्कार किया और तब ख्याल आया, तब आवाज सुनाई दी कि बेटे को जहर चढ़ गया है, सर्प ने खा लिया। लेकिन कितनी सुंदर बात कहते हैं कि आप ऐसे हो प्रभु, दीर्घायु हो लेकिन बुढ़ापा नहीं आता। आप कैसे हो? तो कह दिया कर्म भूमि के आदि में आपने ही असी मसी कृषि का आदेश दिया था और भगवान आपकी स्तुति करके तो मुनि निरोग हो जाते हैं। निरोग का मतलब इस शरीर की चिंता नहीं करते मुनि, वो तो जानते तो पुद्गल का परिवर्तन है, एक दिन तो जीर्ण शीर्ण होना ही है, इस पर्याय को बदलना है। आप सबको पता है सनत चक्रवर्ती आदि के बारे में कि कोई बीमारी हो गई उसकी तरफ ध्यान नहीं था। एक देव परीक्षा लेने आया और बोला कि मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा, इतनी तकलीफ है। वो कहते ठीक करना है तो मेरा दूसरा रोग ठीक करो। वो कौन सा रोग है? जन्म जरा और मृत्यु का रोग ठीक करो। और उसी प्रकार से धनंजय कवि कितनी अच्छी बात कहते हैं कि आपने, इंद्र ने भी आपके सामने स्तुति का अभिमान छोड़ दिया था और कहते जो आपके अनुकूल चलता है, यानी आपको हृदय में धारण करता है, उसकी पाप प्रकृतियां अपने आप शिथिल हो जाया करती हैं। कैसे हो जाया करती हैं? जैसे कि सर्प बांसुरी की आवाज, वीणा की आवाज को सुनकर क्या करते हैं, निकल जाते हैं। इसी प्रकार से प्रभु आपकी अंतरंग में ध्यान करूंगा तो कर्म रोग निकल जाएंगे। और कहते हैं कि भगवान मैंने अभी तक अपराध किए हैं, आप सब जानते हो, लेकिन आप सोचो हम अपराध करते हैं, हम अपराध बोध है क्या? हमें अपराध बोध नहीं, हम रोज पढ़ लेते हैं। सुनिए जिन्हें अरज हमारी, हम दोष की अति भारी, तिनकी अब निर्वृत्ति काजा, तुम शरण लगी जिन राजा। निर्वृत्ति होती है क्या? उस समय भी जुबान से नीचे हमारी कोई आवाज नहीं पहुंचती, सिर्फ हमारी जिह्वा तक ही भगवान का नाम रहता है। हमारे हृदय में ये तड़प नहीं उठती है कि अब कुछ नहीं चाहिए। अभी भी आप मंदिर में आए हो तो कुछ कुछ हर कोई को चाहिए।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे
श्री संजय जैन, श्रीमती गीता जैन, अभिनव जैन, निवासी गोहाना, हरियाणा।
श्रीमती मिथिलेश जैन, श्री मुकुल जैन विनीश, चीना जैन, Nivedita Jain, doctor Akansh Jain, Khandelwal coal enterprises, Moradabad, Uttar Pradesh. Shri Surendra Kumar Jain, Shrimati Rukmini Jain, Shri Mudit Jain, Shrimati Chhavi Jain, Paridhi Jain, Paras Jain, Ramganga Vihar, Moradabad. Premila Ben, Vipin Chandra Gandhi, Hemlata Ben, Mehul Kumar Gandhi, Vidushi Kushal Kumar Gandhi, Arth Mehul Kumar Gandhi, Jeenam Kushal Kumar Gandhi, Harsolawad post office के पास, दाहोद, गुजरात। मास्टर ऋषभ जैन, मास्टर संचित जैन, सुपुत्र श्रीमती विनीता एवं दिनेश जैन सेठी, श्रीमती शीला देवी, जुगल किशोर जैन सेठी परिवार, रामपुर, उत्तर प्रदेश। श्री पारसदास, शांति देवी जैन, खंडेलवाल परिवार, दिनेश कुमार जैन, अखिलेश कुमार जैन, योगेश कुमार जैन, श्री सर्वेश जैन जी, रामपुर, उत्तर प्रदेश।
परम पूज्य जिन धर्म प्रभाविका aryika रत्न श्री 105 Srashti Bhushan Mata Ji की पावन प्रेरणा एवं सृष्टि मंगलम सेवा समिति के तत्वावधान में जहां कई स्थानों पर समाज सेवा और साधु संतों के आहार दान की व्यवस्था की जा रही है, तो वहीं मानव सेवा की श्रृंखला में पूज्य गुरुमा के निर्देशन में उत्तर प्रदेश की धर्मनगरी बरेली के गांव खनगावा श्याम में किया जा रहा है सृष्टि मंगलम गो आश्रय केंद्र का संचालन, जिसमें हो रहा है बेसहारा, निस्सहाय एवं वृद्ध गौवंशों का संरक्षण संवर्धन। आप भी जीव दया की इस पहल में अपना बहुमूल्य योगदान देकर गायों के संरक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। आप अपनी दान राशि निम्नलिखित खाता संख्या में जमा करा सकते हैं। Srishti Mangalam Seva Samiti, Punjab National Bank, account 0212000101177277, IFSC PUNB0021200। आपके द्वारा दी गई सहयोग राशि पर 80G एवं 12A के आधार पर आयकर से छूट प्राप्त होगी। सहयोग राशि की रिसिप्ट प्राप्त करने हेतु 9376571001 पर संपर्क करें।
मैं mata ji को बधाई दूंगा कि आपने एक आंवला क्षेत्र में एक गौशाला का जो आपने वहाँ पे संकल्प करवाया है। मैं mata ji को बता दूं कि आज वो गौशाला पिछले 2 महीने से वहाँ पर अब कोई भी गाय की अवसान नहीं हुआ है। पहले जहाँ 3-4 गाय पर डे उसमें ख़त्म हो जाती थी, 40 गाय 50 गाय मर जाती थी। अब पिछले 2 महीनों में जब से आपने उसमें संरक्षण दिया है तब से वहाँ पर शायद 5-6 गाय भी नहीं हो पाई है। आपका इसी तरह आशीर्वाद सदैव मिलता रहे। बस मैं आपके चरणों में नमन करते हुए वंदन करता हूँ।